नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं class ninth Bihar board objective question English paper का। पिछले वीडियो में आप सोशल साइंस, साइंस, मैथ का देख सकते हैं objective subjective question answer sheet. दोस्तों ये है आपका इंग्लिश पेपर। आपको हम बता दें कि इंग्लिश में आपको 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा, जिसमें से आपको 50 बनाना होता है। तो 50 नंबर आपका यही हो गया और 50 नंबर आपका सब्जेक्टिव आता है, जिसमें आपको लेटर राइटिंग और आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा इंग्लिश बुक से। दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, for whom does the father save the money. Question है कि पिता ने किसके लिए मनी सेव किया। पिता ने किसके लिए मनी सेव किया। आपके पास ऑप्शन है सुधा, पद्मा, जमुना, कृति। तो पिता ने किसके लिए मनी सेव किया? तो दोस्तों आपको हम बता दें पद्मा के लिए जो है मनी सेव किया। यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, who ask what a woman without a husband. बिना पति के औरत क्या है, किसने पूछा। किसने पूछा। आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें हमारा आंसर हो जाएगा पद्मा मदर। यहाँ पे हमारा आंसर हो गया सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, who said life is hell for those women whose husband is dead. तो ये आपका 3 नंबर क्वेश्चन है, हमारा आंसर हो जाएगा पद्मा मदर। इसका मतलब क्या हुआ समझिए, औरत की जिंदगी नर्क है अगर उसकी पति मर चुका हो। किसने कहा? ये आपका कह रहा है सवाल, who said life is hell for those women whose husband is dead. कह रहा है औरत की जिंदगी नर्क है अगर उसका पति मर चुका है, किसने कहा? तो पद्मा मदर्स हमारा आंसर हो गया बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 4 number, who said you need not talk to justice and injustice here. आपको न्याय और अन्याय के बारे में बात करने की ज़रूरत नहीं है, किसने कहा? तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा पद्मा मदर हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the Yayati son accept the offer of his father. कौन सा ययाति सन अपने पिता का ऑफर एक्सेप्ट किया? तो फोर्थ सन यानी कि चौथा सन हमारा आंसर हो गया सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, who struck with sorrow due to refusal of his offer. किसने ऑफर को रिजेक्ट करने के बाद दुखी महसूस किया? तो हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों सेकंड थर्ड सन, सेकंड और थर्ड सन हमारा, हमारा आंसर हो जाएगा। छः नंबर क्वेश्चन है ययाति ने, बी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who had never know a defect. कौन सा आदमी कभी हार को नहीं जाना? तो हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों Yayati, A number. Next question है, who become famous as a ruler devoted to the welfare of his subject. आठ नंबर कह रहा है कौन सा आदमी मशहूर पुजारी बना? ये आपको बताना है, मशहूर पुजारी बना। तो हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों Yayati, C number. Next question है, who become prematurely old be the course of Shukracharya. तो दोस्तों हमारा इसमें आंसर हो जाएगा नौ नंबर में B number Yayati. Next question देखिए क्या है, short message service centre is run by the. तो एसएमएस सेंटर किसके द्वारा चलाया जाता है? तो एसएमएस सेंटर जो है आपको बता दें हम सर्विस प्रोवाइडर के द्वारा चलाया जाता है। हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the delivery of message money message may be delayed due to, delayed due to माने मैसेज लेट पहुंचने का कारण क्या है? तो मैसेज लेट पहुंचने का कारण जो है हमारा कंजक्शन यानी कि नेटवर्क प्रॉब्लम हो गया हमारा। Message can be received even while making. तो इसमें दोस्तों बारह नंबर क्वेश्चन है हमारा, हमारा आंसर हो जाएगा voice call, A number answer हो जाएगा।
What is the number of people given below are reported to due from respiratory disease in America according to the reported published by government of America? तो दोस्तों इसमें हमारा आंसर हो जाएगा चौदह नंबर क्वेश्चन है सी नंबर छः हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to the reported how many people due in United State of America due to asthma created due to air pollution. Air pollution यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा ट्वेंटी, यानी कि सी नंबर हो जाएगा फोर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of following is cause due to the deforestation. तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा सोलह नंबर क्वेश्चन में D number all of this all question हो जाएगा। Trembling echo flow through the trees, तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों निसस। Which of the word given below was produced when nurses called in panic if there anybody here. यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों हेरा, ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was the echo produce when a nurse shouted come. यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा come. The day of death of Ustad Bismillah Khan was declared by government of India national mourning. हमारा आंसर हो जाएगा B number. Which of the following emperor learned the musical instrument pungi in the royal court, यानी औरंगजेब। हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the become the generic name for needed noise makers. हमारा आंसर हो जाएगा सेहन shehnai, B number. Next question है where the Boudhanath stupa is situated. यहाँ पे तेईस नंबर क्वेश्चन है हमारा, तो इसमें आंसर हो जाएगा हमारा B number Kathmandu. Next question है small shop stand on the side of the campus of Boudhanath stupa were owned by.
हो जाएगा टिबेटियन इमिग्रेंट। दोस्तों आपको हम पहले ही बताया कि 100 क्वेश्चन आएगा जिसमें से आपको 50 बनाना है। तो अब आपको हम ग्रामर से रिलेटेड इसमें बताएंगे क्योंकि उससे भी आपका सवाल आएगा। Choose of indirect speech of the given sentence. He said to her what a cold day. आपको जो है इनडायरेक्ट स्पीच जो है बनाना है। तो आपका सवाल है he said to her what a cold day, ठीक है, कोल्ड डे। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों, आपको बता दें कि he exclaimed that is that it was a very cold day. यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है हमारा। The tailor said to him will you have the suit ready by tomorrow evening. Tomorrow evening. तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों, आपको हम बता दें the tailor asked him if he would have the suit ready by the next evening. यहाँ पे हमारा आंसर होगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। He said to interviewer could you please report the question, report the question. तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा इसका he required the interview to report the question, C number. Next question देखिए क्या है। He said to me what do you want. ठीक है, तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा he asked me what I wanted, A number. Next question है हमारा Naveen say to me I am your friend, I am your friend. यहाँ पे हमारा हो जाएगा Naveen tell me that he is my friend, indirect. Next question है हमारा I said to her I am a good player, good player. यहाँ हो जाएगा I told her that I was a good player, D number answer हो जाएगा। फिल इन द ब्लैंक्स देखिए 77 नंबर क्वेश्चन अब क्या है आपका, she care about such odd behaviour. यहाँ पे आपको होगा she does not care about such odd behaviour. यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, usually I parties but I this one very much, one very much. यहाँ आंसर हो जाएगा enjoy am not enjoying, A number answer हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपको, choose the most of suitable preposition. Preposition जो है आपको सेलेक्ट करना है। I do not agree dot dot you on this point. यहाँ पे आपको क्या होगा बताना है। यहाँ होगा I do not agree with you on this point, हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, nobody in our group has a genius whining friend and in governing people. तो यहाँ पे आपको डॉट डॉट जो जीनियस के बाद इन क्या होगा आपको बताना है, तो हो जाएगा फोर, जीनियस फोर वाइनिंग, तो हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I have a decided publicity, decided publicity, यहाँ पर आपका क्या होगा आपको बताना है। तो डिसाइडेड फॉर पब्लिसिटी हमारा आंसर हो जाएगा D number. Often we do not get what we pine, इसमें आपका क्या होगा आंसर पाइन, फोर पाइन हो जाएगा, व्हाट वी पाइन फोर, तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है इसमें, the soldiers rebelled rebelled the king, इसमें आपका हो जाएगा तिरासी नंबर क्वेश्चन है, तिरासी नंबर क्वेश्चन में अगेंस्ट हमारा आंसर हो जाएगा A number. He was vexed Sohan for this behaviour, चौरासी नंबर है, चौरासी नंबर में आपका हो जाएगा with Sohan for his behaviour, D number हो जाएगा। I brought him with great difficulty, difficulty तो हमारा पचासी नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपका हो जाएगा डिफिकल्टी में of with great, A number answer हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, Ram is confirmed confident, Ram is confident his success, छियासी नंबर क्वेश्चन है आपका, यानी Ram is confidence of confident of his success, इसमें आपका डी नंबर आंसर हो जाएगा ऑफ। अब इसमें क्या करना है आपको करेक्ट आंसर ढूंढना है, तो सतासी में करेक्ट आंसर है आपका एस्कुटेंस, हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। और अठासी में आपका आंसर हो जाएगा एडमिटेंस, हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर। एटी नाइन में देखिए कौन सा जो है चूज करेक्ट स्पेलिंग है, एटी नाइन, एटी नाइन में हो जाएगा हमारा दोस्तों एरोड्रोम, हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। नाइनटीन में देखिए क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा इसमें स्टेटिस, हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। और इक्यानवे में आपका हो जाएगा आंसर एब्रीविएट, हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। और बानवे नंबर क्वेश्चन में आपका आंसर हो जाएगा इंसिपेंडेंट, और इस हमारा आंसर हो जाएगा इसमें इंसिपेंट, हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं नाश्ता कर चुका हूँ, I have taken my breakfast, आपका तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, तिरानवे नंबर में आपका यही आंसर होगा, I have taken my breakfast.
चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, उसकी आवाज़ बहुत प्यारी है। उसकी आवाज़ बहुत प्यारी है, ट्रांसलेशन आपको बनाना है। तो उसकी आवाज़ जो है बहुत प्यारी है, हो जाएगा his voice is very sweet. हमारा आंसर ए नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंने एक सपना देखा। मैंने एक सपना देखा, आई हैड ए ड्रीम। हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं उससे मिलने गया। मैं उससे मिलने गया, हमारा आंसर हो जाएगा I went to meet him, C number. Next question है, हमें सफलता के लिए कठिन परिश्रम करनी चाहिए, संतानवे नंबर। तो होगा we should work hard for success, हमारा आंसर होगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं एक पत्र लिखने जा रहा हूँ। मैं एक पत्र लिखने जा रहा हूँ, आपके पास ऑप्शन है I am going to write a letter, हमारा आंसर हो जाएगा ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मजदूर साहब सबसे वरिष्ठ अधिकारी हैं। वरिष्ठ अधिकारी हैं यानी कि मजदूर साहब is the senior most officer, हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, वह कहीं नहीं जा सकता। वह कहीं नहीं जा सकता, ही कैनट गो एनीवेयर, हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको जो है हमारा वीडियो समझ में आया होगा। यदि आप जो है पाँच सेट रेडी कर लेते हैं तो आपका इंग्लिश जो है पूर्ण रूप से तैयार हो जाएगा। और सब्जेक्ट के लिए आप हमारे देख सकते हैं पिछले वीडियो में भी, और मैथ का सेट अभी चार बना है और सेट आपको बनेगा, तो आप देख सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका एग्ज़ाम जो है बहुत नज़दीक आ गया है, तो आप तैयारी में लग जाइए। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों। यदि आपको अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।